नमस्कार दोस्तों, the plant guru channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस कड़ी में हम पौधों को शेप कैसे देते हैं, या आप ये देख रहे हैं मेरे सामने कि ये जो हिरण बना हुआ है या कोई भी स्टेचू बना हुआ है, उसको wire art के द्वारा किस तरह से पौधों को एक नया शेप दिया जाता है ताकि वो बहुत ही सुंदर दिखे। तो बहुत प्रकार से ये काम किया जाता है। मैं अलग अलग तरीक़ों से आपको बताऊंगा कि आप अपने घर पे या अपनी बालकनी पे, अपने गार्डन में किस तरह से पौधों को शेप दे सकते हैं और बहुत ही सुंदर बना सकते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें कोई भी शेप बनाना है वो पहले तय कर लें कि हमको कौन सा शेप बनाना है। जैसे आज हम हिरण के बारे में बता रहे हैं कि हिरण का यदि हमको स्टेचू बनाना हो प्लांट्स का, तो वो उसमें कैसे बनाना पड़ेगा। तो अब मैं बेसिक से आपको ये समझाता हूँ कि सबसे पहले जो है आपको ऐसे गैल्वेनाइज का तार लेना है। गैल्वेनाइज का तार लेना है जो आसानी से मुड़ जाए, थोड़ा कड़क भी रहे, ऐसा लेना है ताकि वो अपने पैरों पे खड़ा रह सके। उसके साथ में 10 mm 8 mm के 2-3 सरिये ले सकते हैं ताकि वो जो पैर बनाएंगे हम उनका तो उस पर आसानी से टिक सके और ये थोड़ा सा मजबूत रहे। इसलिए हमने जो है 2 सरिये लिए हैं और हमने जो लिए हैं वो 8 mm के सरिये, ऐसे यहाँ भी लिया है और पिछले पैरों के लिए भी लिया है। तो ये हिरण का बेस बनाने के लिए 4 पैर की ज़रूरत रहेगी और उसके लिए हमने जैसे ये देखिए 2 पिछले पैर और 2 अगले पैर। तो पिछले पैर के लिए हमने, चूँकि हमको ये सेल आउट करना रहेगा, इसलिए हम लोगों ने ये पॉली बैग में बनाया है। ये पॉली बैग देख रहे हैं, ऐसे कैसे हम 4 पौधों को एक साथ उठा के किसी को सेल कर देंगे। लेकिन यदि आपको परमानेंट बनाना है तो सबसे पहले आप 4 पौधे जो है 1 फीट की दूरी पे और पीछे जो है 4 फीट की दूरी बना के आप 4 पौधे इसके लगा सकते हैं पौधों के। ये आप इसके लिए 2 वैरायटी है, एक तो मालफीजिया है, ये देख रहे हैं आप, ये जो पौधा हमने बनाया है ये मालफीजिया का प्लांट है, और एक बॉक्स वुड आता है, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। ये दोनों प्लांट जो है कोई भी शेप बनाने के लिए पर्याप्त होते हैं। तो सबसे पहले हमने 4 पेड़ खड़े किए और ऐसी गोल रिंग बना लेना है, जो रिंग बनी हुई है जैसे ये देख रहे हैं आप, ये गोल रिंग बना सकते हैं आप। और पहले 3 या 4 सीधी लाइन में हमको तार लेना है और उस पर गोल राउंड से उसके पैर बनाना है। गोल तार को करके इस तरह से इसको राउंड बनाना है और उसके बाद में इस तरह से इसका पूरा धड़ बनाना है, इसका जो बॉडी है। और बॉडी के लिए भी ऐसे ही करेंगे हम, 4-5 तार लेंगे इसी के गैल्वनाइज के थोड़े मजबूत वाले, और उसकी रिंग भी ऐसे ही बनाएंगे जैसे हमने पैरों की बनाई है, ऐसे कैसे इसके शरीर की भी इस तरह से 4 रिंग लगा के आप इसका शेप बना देंगे, ताकि इसके अंदर पौधा जब अंदर हो जाएगा और जब पत्ते बहुत सारे निकलेंगे तो ये तार दिखेगा नहीं। कुछ समय के बाद में ये तार दिखना बंद हो जाता है। और जब हमने ये पौधा लगाया तो इसमें बहुत सारे पत्ते निकलते हैं, हिरण का धीरे धीरे शेप लेगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो नया फुटाव आता है पौधे में वो कैसे आता है। जब 4 पौधे एक साथ चलते हैं तो मित्रों ये इस तरह से बहुत तेज़ी से बढ़ता है पौधा। और मैं ये आपको दिखा रहा हूँ, इसके अंदर जो है वायर जो है धीरे धीरे अंदर दब जाएगा। ये जो वायर दिख रहा है ये इसके शरीर जब हमने बनाया था तो इसका जो वायर था, ये जो तार है ये अंदर दब जाएगा और ये हम लोग इस पर ऊपर से कट हो जाएगा, तो ये धीरे धीरे शेप ले लेगा। और हमको जब ये पत्ते जब बहुत सारे निकलते हैं उस समय हमें जो है इसके अंदर ऐसे जो वायर के अंदर कुछ कुछ पौधों को ऐसे कर देना है, टहनियों को, जैसे ये कर रहे हैं, जैसे ये टहनी निकल रही इसके अंदर डाल दी, तो ये क्या होगा कि अंदर इसका स्ट्रक्चर पूरा भर जाएगा। और भरने के बाद में जो ऊपर आएगा फिर उसकी हम कट कर देंगे। ये देखिए, आपने देखा कि हमने ये इस तरह से इसको नमा के अंदर कर दिया ये, तो ये कंटिन्यू करना पड़ेगा। तो शुरू में आपको काटने की कम ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि हमको ये ढांचे को पहले भरना है इस तरह से। तो ये ढांचा धीरे धीरे ऐसा भरता हुआ दिख जाएगा और उसके बाद में जब ढांचा भर जाएगा उसके बाद में हमको कटिंग करना है और उसका शेप जो फिनिश करना है वो फिनिशिंग जो है वो उसके साथ में आएगी। ये देखिए इस तरह से ये बनता चले आएगा। जो 4 पौधे हमने इस पे लगाए थे तो वो धीरे से बढ़ेंगे, वो बढ़ने के बाद में हमको पैरों में फंसा देना है उन पौधों को, उसके पैरों के साथ में उसको बड़ा होने देना है। और इसके बाद में वो जब बड़ा हो जाएगा तो ये ढांचे के साथ में वो चलेगा। तो जो आगे के पैर के जो हमने पौधे लगाए हैं वो आगे के ढांचे में चलेंगे। उसके बाद में ये जो है, ये जो हमने सिर बनाया है इसका, तो सिर में वो पौधा चलेगा और उसकी ब्रांचें निकलेगी। तो जैसे उसके 2 हमने सींग बना दिए और ऐसे करते करते जो है ये इसका मुंह बन जाएगा और ये आगे की धड़ बन जाएगी। उसके जो पीछे जो हमने 2 पौधे लगाए हैं उससे पीछे की धड़, पूंछ और जो है बीच का हिस्सा बन जाएगा। कुछ दिनों के बाद में ये जब सारा आपस में मर्ज हो जाएगा तो हमको मालूम नहीं पड़ेगा कि ये पौधा कहाँ से लगा था और कैसे बन गया है।
ये तो हो गई हिरण की बात। ऐसे कैसे हम हाथी बनाते हैं, और आप चाहें तो छोटा प्लांट लेके कछुआ बना सकते हैं। आप 14 इंच के पॉट में कछुए का शेप बना ले और एक पौधा लगा देंगे तो कटिंग करते रहेंगे तो कछुआ बन जाएगा। आप चाहें तो वो हिरण बन जाएगी, या आप चाहें तो आपको छोटा पौधा बनाना है तो आप बाज बना सकते हैं या हार्ट का शेप बना सकते हैं। ये जो आप मेरे पास ये पॉट में प्लांट देख रहे हैं ये बॉक्स वुड का है। आप ये देख रहे हैं बढ़िया शाइनिंग वाली पत्तियां हैं और ये मालफीजिया की जगह ये भी यूज़ कर सकते हैं। और ये जो है, ये जो पत्ता देख रहे हैं ये मालफीजिया का है। मालफीजिया में क्या थोड़ी लंबी पौधा चलता है, आप बड़ी हाइट के स्टेचू बना सकते हैं। और ये जो है बॉक्स वुड में जैसे आप गोल स्टेचू बनाना है कोई सा, या आपको कोई खरगोश बनाना है, या आपको कछुआ बनाना है, या बाज बनाना है, कोई पक्षी बनाना है, मोर बनाना है, चिड़िया बनाना है, या कोई ऐसा आपको मुर्गा बनाना हो, इस तरह से यदि आप बनाते हैं छोटे वाले तो उसके लिए ये बॉक्स वुड का पौधा बहुत सूटेबल है, क्योंकि इसमें पत्ते बहुत आते हैं और छोटे स्टेचू के लिए ये बहुत ही सूटेबल प्लांट है। तो हम रिकमेंड करेंगे कि ये जो है बॉक्स वुड का प्लांट आप लगाएं, और यदि बड़ा स्टेचू बना रहे हैं तो उसके लिए मालफीजिया का प्लांट लगाएं। तो ये जिराफ बना रहे हैं, आप ये देख रहे हैं कि ये जिराफ की गर्दन बना ली और उसके बाद में ये ढांचा बना लिया। अब देखिए ये दो पेड़ है और इसके साथ में हमने ये ढांचा बना लिया। तो अब चूँकि क्या है ये जिराफ की हाइट ज़्यादा है तो आप इसमें थोड़ा सा हेवी तार भी ले सकते हैं, या आप इसका जो वायर है वो हेवी ले सकते हैं, या सरिया ले सकते हैं, या आपको परमानेंट बनाता तो वेल्डिंग करके बना सकते हैं। तो आप इस तरह से ये जिराफ बना सकते हैं, जैसे कि मैं बता रहा हूँ। स्टेचू बनाया है इसका हाथी का, उसमें वही हमने जो प्रक्रिया की है कि चार पैर बना दिए, ये कान बन रहे हैं और ये जो है उसकी सूंड बन रही है। देखिए ये अभी तैयार नहीं है, इस पर काम चल रहा है तो इसमें थोड़ा टाइम लगता है। देखो मित्रों की ये इसमें चूँकि पौधा बढ़ेगा, आपको छोटा पौधा लगाया उसके बाद में इसको पूरा भरना है और बहुत अच्छा फिनिश होने में 1.5-2 साल का टाइम लगता है। पर आप ये देख रहे हैं कि ये जैसे हमने हाथी बनाया, ऐसा आप दूसरे जानवर भी बना सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तो ये वही हाथी मैंने जो आपको इसके पहले जो हाथी बताया है, एक हाथी ये बन रहा है। अभी इसमें क्या है, थोड़ा सा कम हाइट का हाथी है, जैसे 4, 4.5, 5 फीट में आप 7-8 फीट 10 फुट तक के हाथी का स्टेचू बना सकते हैं। वायर थोड़ा सा उसके साइज़ के हिसाब से मोटा पतला हो जाएगा। ये जैसे ये जो सूंड है, ये सूंड अभी रेडी नहीं है, लेकिन ये हमने इसको तार से ऐसा अच्छा इसको पूरा बाइंड किया है ताकि ये टूटे नहीं। अब ये देख रहे हैं ना, ये इसमें ये जो रिंग बनी है, जैसे ये वाली, ये ऐसे कैसे 3-4 रिंग हमने यहाँ से वहाँ तक डाल दी है ताकि ये थोड़े सी सूंड चूँकि क्या लंबी बनेगी तो वो नीचे झूल नहीं जाए, इसलिए हमने थोड़ा सा ऐसा हेवी स्ट्रक्चर दिया है इसका। और आप भी जो है इसी तरह से बना सकते हैं। जैसे ऐसे देखिए आप वीडियो में देख सकते हैं ये सब बहुत सारा मटेरियल हम बना रहे हैं।
आप भी इसी तरह से आप अपने घर पे बना सकते हैं ये सब चीज़ें। तो दोस्तों, आज जो हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी कि किस तरह से वायर को मोड़ के पौधों के साथ में शेप दिया जाता है और साधारण से पौधे को हम किस तरह से बहुत अच्छा लुक दे सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी बहुत पसंद आई होगी। इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहिए the plant guru पे। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे के ऐसे वीडियो आगे भी हम दिखाते रहे। नमस्ते।